नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश आज मैं फिर उपस्थित हुआ हूँ एक और नया टॉपिक को लेके, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि पल्सेस एंड लेग्यूम, दाल और दानेदार जो फलीदार जो मटेरियल होते हैं उनमें कौन-कौन से Nutrients होते हैं। ठीक, इससे पहले मैंने आपको बता चुका हूँ कि आ, जो हमारा ह्यूमन फूड होता है, जो 24 घंटे में जो ह्यूमन बॉडी जो फूड मटेरियल लेती है वो उसको पांच ग्रुप में डिवाइड किया गया है। और उसमें जो पहला ग्रुप था सीरियल्स, जो ऑलरेडी मैंने उस पर एक वीडियो बना चुका हूँ और उसका मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। सेकंड जो फूड ग्रुप होता है जिसका नाम होता है दाल और फलीदार जो मटेरियल होते हैं वो अपन देखेंगे। तो इस पल्सेस एंड लेग्यूम के अंतर्गत कौन-कौन से फूड मटेरियल आते हैं और वो ह्यूमन बॉडी को कौन से न्यूट्रिएंट देते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। तो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं आपको, जितने भी पल्सेस होते हैं और लेग्यूम कैटेगरी के जो फूड मटेरियल होते हैं, इन फूड मटेरियल में सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो इनका सोर्स होता है या जो जब भी हमारी बॉडी में जाते हैं तो सबसे इम्पॉर्टेंटली क्या देते हैं, ये प्रोटीन देते हैं। सबसे अच्छे सोर्स होते हैं किसके, ये प्रोटीन के होते हैं। ठीक, और लेकिन जो इससे हमें प्रोटीन मिलता है वो फर्स्ट क्लास प्रोटीन नहीं होता है, वो होता है सेकंड क्लास प्रोटीन। प्रोटीन तो मिल रहा है हमको, लेकिन जो प्रोटीन की वैरायटी होती है वो फर्स्ट क्लास प्रोटीन की के वैरायटी में नहीं आता, वो सेकंड क्लास की कैटेगरी में आता है प्रोटीन। जो फर्स्ट क्लास प्रोटीन होता है वो होता है non veg and non veg से निकलने वाले सोर्स लाइक मिल्क। ठीक, तो उनमें होता है फर्स्ट क्लास प्रोटीन। लेकिन जितने भी हम लोग पल्सेस और लेग्यूम की बात करेंगे, इनमें जो हमें प्रोटीन मिलेगा वो कैसा होगा, सेकंड क्लास प्रोटीन होगा। ठीक, तो देखते हैं इसके अंतर्गत क्या-क्या डेली रूटीन लाइफ में ह्यूमन लेता है और ह्यूमन इन्हें जब लेता है तो उनसे क्या मिल रहा है। ठीक, तो सबसे पहले हम बात करते हैं तुअर और अरहर की दाल, बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ होती है, हर घर में बनती है तुअर की दाल, अरहर की दाल। ठीक, इसके अलावा सेकंड जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट दाल होती है वो होती है मूंग दाल। ठीक, फिर होती है मूंग पीली दाल। ठीक, फिर होती है मसूर की दाल। ठीक, उड़द की दाल या हम इसे काली दाल भी बोलते हैं, उड़द की धुली हुई दाल भी आती है, मटर की दाल, चना दाल और कुल्थी दाल। कुल्थी भी एक फल होता है, उससे भी दाल बनाई जाती है। तो एक बार फिर से देखते हैं, तुअर और अरहर की दाल जो मोस्ट कॉमनली रूटीन लाइफ में मिली रही है और लोग बाग इसे खा रहे हैं। मूंग दाल, मूंग पीली, मसूर दाल, उड़द दाल, काली दाल, उड़द की धुली हुई दाल जो आती है, मटर दाल, चना दाल एंड कुल्थी। इन सब दालों से बनने वाले जो भी प्रोडक्ट होंगे, जो भी प्रोडक्ट होंगे उसमें दाल तो जाएगी। इन दालों से बनने वाला जो भी प्रोडक्ट, जितनी भी वैरायटी के प्रोडक्ट बन सकते हैं वो बन जाएं, लेकिन दाल तो उसमें है ही, ठीक। इसके अलावा हम बात करते हैं हाँ, जो पूरा का पूरा जो मूंग होता है, खड़ा मूंग जिसे साबित मूंग बोलेंगे हम लोग, वो इसके अंतर्गत आता है। जो पूरा का पूरा जो मसूर होता है वो इसके अंतर्गत आता है। जो उड़द होता है पूरा का पूरा सेंगा जो होता है वो इसके अंतर्गत आता है। सफ़ेद राजमा इसके अंतर्गत आता है। लाल राजमा इसके अंतर्गत आएगा। सफ़ेद मटर या सूखे मटर जो होते हैं, क्योंकि जो मटर सूख जाते हैं वो सफ़ेद में कन्वर्ट हो जाते हैं। हरे मटर जो होंगे वो भी इस कैटेगरी में आएगा, ठीक है। छोला या काबुली चना की बात करते हैं वो भी इस कैटेगरी में आता है। काला चना जो होता है वो भी इस कैटेगरी में आता है। सेम हरे हरे सेम जो होते हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं। सेम सूखे वो भी इस कैटेगरी में आएंगे। एंड कुल्थी, कुल्थी भी जो है वो भी इस कैटेगरी में आती है। ये जो कुल्थी है एक इम्पॉर्टेंट टाइप का लेग्यूम है या दानेदार फल है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली इसका जो यूज़ होता है, जो जिनको बहुत अधिक किडनी स्टोन हो रहे हैं, तो यदि किडनी स्टोन किसी को हो रहा है या बार बार किडनी स्टोन हो रहा है, इसके अलावा ब्लड का आपका जो गॉल ब्लैडर स्टोन हो रहा है, ठीक है, तो उन पेशेंट में यदि किसी को बार बार स्टोन होने की टेंडेंसी होती है, यदि वो पेशेंट कुल्थी से बनी हुई सब्जी, कुल्थी की दाल, कुल्थी का यूज़ अपनी रूटीन लाइफ में करता है, तो उनमें स्टोन बनने की जो टेंडेंसी होती है या स्टोन को क्लियर करने की जो बॉडी से क्लीन करने की जो प्रोसेस होती है वो बहुत अच्छी हो जाती है और उन्हें स्टोन होने से ह्यूमन बॉडी क्या होता है, ये कुल्थी बचाता है। तो कुल्थी एक इम्पॉर्टेंट लेग्यूम है या फलीदार फल है, ठीक। तो ये सब के सब जो हैं किसके अंतर्गत आते हैं, पल्सेस एंड Legumes के अंतर्गत आते हैं। ये डेली रूटीन लाइफ में हर ह्यूमन ले रहा है, कोई ना कोई इसमें से एक ना एक दाल या फलीदार जो ये मटेरियल है वो ले ही रहा होगा। तो इनको लेने से जब भी ये ह्यूमन बीइंग इसे लेता है, ह्यूमन बॉडी इसे लेती है, तो ह्यूमन बॉडी बॉडी में जाने के बाद क्या-क्या ह्यूमन बॉडी को देती है, ये देती है। सबसे इम्पॉर्टेंट पहले बात करेंगे carbohydrates. सबसे ये क्या देती है, carbohydrates देती है। दूसरा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो सोर्स होता है, जब कभी हम इसको बात करेंगे पल्सेस और लेग्यूम की बात करेंगे, तो सबसे इम्पॉर्टेंट जो होता है 19 से 24 परसेंट लगभग लगभग क्या मिलता है, प्रोटीन। तो जो पल्सेस एंड लेग्यूम होते हैं ये इम्पॉर्टेंट सोर्स होते हैं किसके, proteins के लिए, हमारी बॉडी में प्रोटीन की सप्लाई करने के लिए, ठीक है ना। आगे बात करेंगे इनमें भी क्या होता है, इनविजिबल फैट होता है, दिखता नहीं है आपको, तुअर की दाल देख लीजिए, इसमें आपको फैट ही दिखता है, लेकिन उसमें क्या होता है, इनविजिबल थोड़ा बहुत फैट होता है, मतलब वही फैट को बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन बहुत कम मात्रा में होती है। ठीक, आगे बात करेंगे, इसमें बी कॉम्प्लेक्स होता है और बी कॉम्प्लेक्स में vitamin बी वन और vitamin बी टू प्रचुर मात्रा में होता है, अधिक मात्रा में होता है। बी वन और बी टू जो होता है अधिक मात्रा, बी कॉम्प्लेक्स तो है, लेकिन यहाँ पर मैं जो आपको बता रहा हूँ, जितने भी न्यूट्रिएंट बता रहा हूँ, ये सबसे मतलब न्यूट्रिएंट तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो मेन न्यूट्रिएंट हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो बी कॉम्प्लेक्स तो मिलता है, लेकिन बी कॉम्प्लेक्स में जो वाकई जब दाल लेने पे हमारी बॉडी में कौन सा बी कॉम्प्लेक्स जेन्युइनली बढ़ता है, मतलब जिसका मोन मेन सोर्स जो है इससे मिलता है, वो है vitamin B one and vitamin B two. ठीक है, आगे बात करेंगे फॉलिक एसिड। फॉलिक एसिड भी जो है ये भी इससे मिलता है हमें। फिर है आयरन भी हमको इससे मिलता है, फाइबर्स भी हमको इससे मिलते हैं। तो जो कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, इनविजिबल फैट है, vitamin बी वन है, बी टू है, फॉलिक एसिड, आयरन है, फाइबर, ये सबके सब यहाँ तक तो सीरियल्स में भी मिलते हैं हमें। लेकिन सीरियल्स और दालों में क्या डिफरेंस है, सीरियल्स और दालों में हमें क्या डिफरेंस मिलता है, इसमें क्या एक्स्ट्रा मिलता है? इसमें एक्स्ट्रा जो होता है, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली जो होता है वो होता है कैल्शियम। कौन होता है वो सबसे इम्पॉर्टेंट? कैल्शियम। सीरियल्स में कैल्शियम नहीं मिलता है हमें, लेकिन जब कभी हम पल्सेस लेंगे, लेग्यूम लेंगे, दाल लेंगे और दाल संबंधित जो जो भी हम फूड मटेरियल लेंगे, उसमें हमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या मिल जाता है? कैल्शियम। तो ये सब के सब अच्छे कैल्शियम के सोर्स भी हैं। प्रोटीन के साथ साथ यहाँ से हमें कैल्शियम भी अच्छी खासी मात्रा में मिलता है। सीरियल्स में कभी भी कैल्शियम नहीं मिलता है। तो ये डिफरेंस होता है। जो आप सीरियल्स ले रहे थे, गेहूं, चावल, बाजरा, उनमें हमें कैल्शियम नहीं मिल रहा था, लेकिन जितनी प्रकार की दालें हैं वो आप लेंगे तो कैल्शियम हमको मिलेगा। इसके अलावा फास्फोरस मिलता है and essential amino acids, E A A, essential amino acids. Essential amino acids वो होते हैं जो ह्यूमन बॉडी में नहीं बनते हैं, जिन्हें हम बाहर से ही आ, हमें हमारी बॉडी को सप्लाई होते हैं और वो हमें पल्सेस एंड लेग्यूम से मिलते हैं। तो जब भी आप रूटीन लाइफ में ये ले रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जो मैं दाल ले रहा हूँ, जो मैं दाल से संबंधित जो भी फूड मटेरियल ले रहा हूँ, उससे मुझे क्या मिल रहा है मेरी बॉडी को। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मुझे क्या मिलती है? प्रोटीन मिलती है एंड कैल्शियम, जो मेरी बोन के लिए, बॉडी की जितनी बोन है उनके स्ट्रक्चर को मेंटेन करने के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। तो इतने Nutrients हमको मिलते हैं। यदि हम कंपेयर करें सीरियल से तो सीरियल्स में बस सिर्फ कैल्शियम हमें नहीं मिल रहा है, यहाँ पर क्या हो गया, कैल्शियम ऐड हो जाता है। ठीक, जब भी हम ये पल्सेस और लेग्यूम की बात करेंगे तो कम से कम एक दाल की बात करें, स्पेसिफिक बात करें तो दिन में दो सर्विंग, मतलब दिन में दो बार दाल तो लेना ही चाहिए, क्योंकि यदि हम वेजि-, वेजिटेरियन की बात करेंगे तो उसे कम से कम दिन में दो बार दाल तो लेना ही चाहिए। नॉन वेजिटेरियन को तो दूसरे सब्सटेंस से उसको प्रोटीन मिल जाता है, लेकिन यदि वेजिटेरियन की बात करेंगे तो वेजिटेरियन को कम से कम दिन में दो बार दाल लेना ही चाहिए। सुबह और शाम दोनों खा-, दोनों टाइम के जो खाने में दाल एक कटोरी से डेढ़ कटोरी उसको लेना ही चाहिए। एंड इसका जो मेन सोर्स है प्रोटीन है, vitamin एंड minerals हैं। ठीक, जो मैंने आपको बताया, ये आपके vitamin हो गए, ये प्रोटीन हो गए, calcium, phosphorus, iron, folic acid, ये क्या हो गए आपके minerals हो गए। ठीक, तो जो पल्सेस हैं और लेग्यूम हैं हमारी बॉडी में अच्छा खासा प्रोटीन प्रोवाइड कराते हैं। ठीक, अब अगला मैं नेक्स्ट में एक वीडियो बनाऊंगा इसके बाद कि जो नेक्स्ट जो फूड ग्रुप होता है, आ, जिसमें कौन से न्यूट्रिएंट हमको मिलते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इसके लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों।